नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 55 इयर्स की है और इस हाथ को देखें तो इनके हाथ में वर्तमान में कोई तकलीफ मुझे दिख नहीं रही है। ये बिना तकलीफ से केवल क्यूरियोसिटी के लिए आया हुआ लगता पाम है ये। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी धनुषाकार या सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पूरा स्क्वेरिश पाम है। व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद होती है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहे। और इतना मांसल नहीं है तो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर भी होता है व्यक्ति का। उंगलियाँ छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। और सूर्य की उंगली भी बड़ी है जुपिटर की उंगली से, तो हिम्मती स्वभाव भी पाया जाता है और समय कैसा भी चले जीवन का आनंद जरूर लेते हैं। और जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेते हैं। फर्स्ट फैलेंज इस उंगली का सूर्य पर्वत तक नहीं पहुंच रहा, पर इनके हाथ में money triangle जरूर है। जब ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंचती सूर्य के उंगली के, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में थोड़े से कमज़ोर होते हैं कि बहुत ज़्यादा छोटी नहीं है पर कमज़ोर ज़रूर होंगे। हाँ, money triangle है तो मनी मैनेजमेंट में इतने कमज़ोर नहीं होते, पर इतना बड़ा भी money triangle नहीं है तो उसमें भी हम मध्यम गिन सकते हैं। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। यहाँ पर बुध पर्वत पर एक दो छोटी छोटी फिश साइनें नज़र आ रही है। एक यहाँ पर है, इस जगह पर। ये बिजनेस सेंस देने वाली साइन है, ये पैसा नहीं देती, ये केवल बिजनेस सेंस देती है। बिजनेस को समझने की मास्टरी इनके पास ज़्यादा होती है। एक यहाँ पर भी है और एक यहाँ पर भी है। ये दो तीन जगह पर छोटी छोटी साइनें इनके हाथ में ज़रूर है। अब इनका जब सन माउंट का सब्जेक्ट आया तो थोड़ा सा इन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ किया।
एक जो जो मुझे दिख रही है उतना सहयोग नहीं किया इन्होंने, बाकी फ़ोटो में काफ़ी सहयोग किया, पर ये एक फोटोग्राफ में सहयोग नहीं किया। एक यहाँ पर शो हो रही है, ये क्लियर कट है। एक मुझे यहाँ पर आभास हो रहा है, पर ये किंतु परंतु में ये ऐसे घूम रही है। ये काफ़ी मोटी साइन इस जगह पर है और काफ़ी अच्छी है, बड़ी है, पर ये थोड़ी सी स्पष्टता आती तो ये क्लियर कट दिख जाती। एक यहाँ पर कोई किंतु परंतु नहीं, ये एकदम क्लियर है। एक यहाँ पर भी लग रही है, पर ये भी किंतु परंतु में जा रही है, यानी स्पष्ट होकर कह नहीं सकते कि ये है, आभास हो रहा है। और यहाँ पर भी हो सकती है। बाकी सारे किंतु परंतु में केवल स्पष्टता पर ये एक दिख रही है और सेकंड ये वाली शो हो रही है। बाकी एक जो ज्ञान के अनुसार मुझे आभास हो रहा है वो मैं बता रहा हूँ। काफ़ी अच्छी विद्या रेखा बनी हुई है, तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति भी करता है। और जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ेगी वैसे वैसे ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। और इनकी फेट लाइन पर आऊँगा तब इसके बारे में विस्तार से बताऊँगा। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस क्या होता है व्यक्ति को पता ही नहीं होता। जुपिटर माउंट पर देखे तो एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट होते हैं। पामिस्ट्री, astrology, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है, सेवा भावी होते हैं और धार्मिकता भी रहती है इनमें। बाकी जुपिटर माउंट नॉर्मल है। अंदरूनी मंगल भी काफ़ी अच्छा है, तो ये शारीरिक ऊर्जा अच्छी खासी देता है।
ये पर्वत भी भारी मंगल भी उत्तम है। जब किसी से मिलता है तो व्यक्ति एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत पर भी एपेक्स साइन बनी हुई है, तो कहीं ना कहीं अच्छे परचेसर होंगे ये। चंद्र से रिलेटेड गुण बढ़ जाते हैं इस एपेक्स साइन से। और चंद्र पर्वत अच्छा है तो व्यक्ति को विदेश में घूमने का अवसर मिलता है, या कोई ना कोई संतान या विदेश जाने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। पर किसी न किसी तरह इनडायरेक्ट डायरेक्ट विदेश से संबंध आता है व्यक्ति का। पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, अच्छे परचेसर होती है ये लोग। ये सारा गुणधर्म इनको मिलता है। और एक money triangle भी है, हाँ बहुत बड़ा तो मैं नहीं कहूँगा, और जनरली फिश साइन वालों को न भी हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर एक money triangle ज़रूर है, तो ये एक एक्स्ट्रा एडवांटेज तो है ही है। शुक्र पर्वत भी अच्छा है, तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे गुणधर्म इनमें रहते हैं। खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा रखना। और ये जो बुध पर्वत था, इस पर बहुत सारी खड़ी लाइनें भी है, तो ये बिजनेस माइंड और थोड़ी सी वाणी व्यवस्थित, हाँ बहुत ज़्यादा उभार नहीं है तो बहुत ज़्यादा सुंदरता तो नहीं देता, पर उस पर फिश आ गई है तो बिजनेस सेंस पावरफुल होता है। एक ऐसी लाइन भी है जो जनरली इंपोर्ट एक्सपोर्टरों के हाथ में होती है, पर दूसरे कोई समीकरण इनके हाथ में इस तरह के नहीं दिख रहे। हृदय रेखा देखे तो देखिए शनि पर्वत से ही शुरू हो रही है। जब ये शनि पर्वत से शुरू होती है तो व्यक्ति सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना, उसकी तरफ ध्यान होता है, कामुक भावना देता है। और तीसरी चीज, कभी-कभी हाथ पैर उठाना यानी फिजिकल होना, ये इनमें मापदंड होते हैं। और एक दो फ्लट लाइन है तो व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। बहुत सिंपल पाम है, ज़्यादा लाइनें नहीं है। माइंड लाइन यहाँ से शुरुआत हो रही है जुपिटर से, तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और एक दो जगह पर ये एक पैरेलल लाइन चल रही है, ये व्यक्ति को कहीं ना कहीं थोड़ा सा दबाव तो देती है। और ये पीरियड होगा लगभग बत्तीस के आसपास का, दो तीन साल का पीरियड दबाव में गया होगा बत्तीस के आसपास से लेकर।
और इसी जगह अगर यव साइन बन जाती है तो व्यक्ति का जीवन पूरा कष्टपूर्ण रहता है। अब यहाँ पर कोई ना कोई वलय जरूर दिख रहा है, पर ये यव है या नहीं है वो मालूम नहीं। और ये लाइन सीधी चलकर आगे बढ़ रही है और ऐसी अगर पैरेलल लाइन दिखे तो नींद से रिलेटेड इशू जरूर रहते हैं व्यक्ति को। बाकी माइंड लाइन बहुत बड़ी भी नहीं है, बहुत छोटी भी नहीं है, तो बुद्धि प्रतिभा एकदम व्यवस्थित होती है इनकी। अब इनकी जीवन रेखा पर देखें तो इस लाइन ने इनके जीवन में सहनाई बजाई तेईस के आसपास। उसके बाद दो तीन छोटी छोटी लाइनें कट कर रही है, एक पच्चीस के आसपास कट कर रही है, एक ट्वेंटी सेवन के आसपास कट कर रही है, एक ट्वेंटी नाइन के आसपास भी कट कर रही है। और इस पीरियड में अगर ये लाइन नीचे जाती होगी तो कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ हुई होगी। फिर एक छोटी सी लाइन थर्टी वन के आसपास भी कट कर रही है और बहुत बड़ी राहु रेखा थर्टी थ्री में आई। यहाँ पर इनको आभास हुआ होगा कि कुछ रॉन्ग हुआ जीवन में, क्योंकि काफ़ी बड़ी राहु रेखा थी। अब ये एक ऑफशूट भी दिख रहा है, पर यहाँ पर इंक प्रॉपर ना लगने के कारण इसका उद्गम स्थान पता नहीं चल रहा। अगर यहाँ पर होगा उद्गम स्थान जो आभास हो रहा है, वो हिसाब से पैंतीस के आसपास ये ऑफशूट नज़र आ रहा है। फिर बीच में एक दो जरूर छोटी छोटी राहु रेखा है और एक बड़ी राहु रेखा ने 44 में कट किया हुआ है। उसके बाद 47 में कट कर रही है, आ, 47 में, और ये 49 50 में, ये भी काफ़ी बड़ी राहु रेखा थी। यहाँ पर भी इनको काफ़ी तकलीफ आई होगी इस राहु रेखा में भी। और ये एक ट्रायंगल बन रहा है और ये ऑफशूट पचपन यानी 55 या 56 के आसपास है। और ये जब ट्रायंगल बनता है तो इतना बड़ा ट्रायंगल हो तो ये दो से तीन प्रॉपर्टी तो ज़रूर दिलाता है। और इस लाइन ने अगर इस इस ऑफशूट को काटा होगा तो इस पीरियड में 49 50 के आसपास कोई लिटिगेशन का भी सामना किया होगा, अगर काटी होगी तो। और ये अगर रुक जाती है यहाँ पर तो एक केवल ट्रायंगल बनता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। और ये ऑफशूट के आसपास भी एक मामूली सी बारीक सी राहु रेखा है, धागे जैसी, कोई बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है। ये इनको बेनिफिट या तो मिल चुका या होगा या मिलने की तैयारी में। उसके बाद 59 में एक छोटी सी राहु रेखा है, एक 62 में है और एक 71 में बहुत बड़ा ऑफशूट है। और इन राहु रेखाओं के बाद कोई राहु रेखा ही नज़र नहीं आ रही है। तो ये बेस्ट जीवन रहेगा इनका। अब धन रेखा के कट देखते हैं, और अगर ये साइन यहाँ पर बनती होगी तो ये शरीर में एनर्जी भी देती है और कोई ना कोई संतान या तो पैसा कमाने के लिए या विदेश जाता है, दो, दोनों चीज़ें होती है अगर ये साइन कंप्लीट होगी तो, क्योंकि यहाँ पर ये कंप्लीशन शो होना चाहिए। और ये यात्रा रेखा है, इनको ओल्ड एज में यात्राएं भी अच्छी करने मिलेगी। अब एक कट इनको उम्र लगभग इस समय होगी इनकी 31 के आसपास या 30 के आसपास। इस रेखा ने काटा, एक रेखा ने काटा 33 के आसपास और एक कट 41 के आसपास, 40-41 के आसपास दिख रहा है। और छोटे-छोटे कट जरूर दिख रहे हैं यहाँ पर हर जगह। मैं एज बताने की कोशिश करता हूँ। ये कट होगा लगभग 43 के आसपास, 43 44। ये कट होगा लगभग 48 के आसपास या 47 के आसपास। ये कट 49 के आसपास। यहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी हुआ हो सकता है 53 के आसपास, या इन्वेस्टमेंट या कोई ना कोई छोटा मोटा नुकसान। और ये देखिए, ये 55 के आसपास और इन्वेस्टमेंट के चांसेस है। और उसके बाद धन रेखा ऐसे घुमाव ले रही है और एक धन रेखा, और यहाँ से एक और धन रेखा निकल रही है जो इनको कोई ना कोई बेनिफिट दिलाएगी, या तो मिल चुका है या मिलने वाला है, या कोई नया काम चालू होने वाला है। और ये घुमाव लेकर पूरी एंड तक इस तरह से जा रही जुपिटर की ओर। और जुपिटर की ओर जाती है तो इतनी संपत्ति तो व्यक्ति जमा कर लेता है कि बुढ़ापा आसानी से निकाल सके। अब इनकी ओरिजिनल फोटो पर आते हैं। ये जो पीरियड रहा होगा इनके जीवन का, इस पीरियड के बाद यानी लगभग 32 के आसपास से अप टू 38 तक, ये याद करने जैसा 37 38 तक ये अच्छा पीरियड नहीं रहा होगा। और उसमें भी ये 2 साल तो बहुत ही ख़राब गए होंगे।
थर्टी फाइव से लेकर थर्टी सिक्स एंड हाफ तक। इसके बाद ये कट, ये पीरियड बहुत एक्सपेंसिव रहा होगा, कम ग्रोथ का रहा होगा, अनवांटेड एक्सपेंस आए होंगे। और यहाँ पर ऐसी कोई कमियाँ नज़र नहीं आ रही है। हाँ, एक ज़रूर फेट लाइन एक्स्ट्रा निकल रही है और ये और इस तरह से घूम रही है, तो ज़्यादा कोई माइनस पॉइंट इस हाथ में दिख नहीं रहा। हाँ, सन माउंट की अगर क्लियरिटी आ जाती तो सोने में सुहागा होता। और ऐसा रेयर में होता है कि बिना कोई तकलीफ़ के हमारे पास आता है Palm Analysis करने के लिए, उसमें से ये लग रहे। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।